जी हाँ, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है हमारे अपने चैनल पे बच्चों। और आज जो हम पढ़ने वाले बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक रहने वाला है SP के नज़रिए से, क्योंकि आज हम पढ़ने वाले Correspondence स्पेसिमेन। जी हाँ, किस तरह लेटर लिखना है, कौन कौन से लेटर आ सकते हैं और कैसे हम लिख सकते हैं, दोनों टेक्निक सिखाने वाला हूँ मैं बेटा आपको, कैसे आप लेटर लिख सकते हो एग्जाम में और कौन सी ईजी वे है कि मिनिमम मार्क्स आप स्कोर कर पाओगे बिना छोड़े। जी हाँ, बिना छोड़े। और बेसिक से स्टार्ट करूंगा। बहुत सारी ऐसी गलतियां हैं जो एग्जाम में आप बच्चे करते हो और मार्क्स खो बैठते हो, जबकि यहाँ पे तो गलत लेटर लिखने के भी मार्क्स मिलने वाले हैं बेटा। तो यस, रेडी है आपकी टेक्स्ट बुक में पेज नंबर 94 पे एक इंट्रोडक्शन दिया है। ये इंट्रोडक्शन एग्जाम में नहीं लिखना है, ये सिर्फ बता रहा है कि आप जब लेटर लिखोगे स्पेसिमेन, मतलब कि आप जब लेटर लिखोगे तो उसमें कौन कौन सी चीज़ें आनी चाहिए, जो आपके 94 पे पेज नंबर पे। But will start with our beautiful PPT. But बेटा याद रखना, वीडियो शुरू करने के पहले आपको बॉडी ऑफ लेटर, मतलब कि लेटर में कौन सी चीज़ कहाँ होनी चाहिए, उससे आपको इंट्रोड्यूस करता हूँ। एकदम बेसिक, एकदम फाउंडेशन से, एकदम लिक्विड मैनर में ले जाऊंगा। सो गलती करना चाहोगे भी ना तो नहीं कर पाओगे। जी हाँ, I am promise you. सबसे पहले आपको क्या लिखना है बेटा लेटर में, लेटर में टोटल 11 पॉइंट है। सबसे पहले हम क्या लिखते हैं बेटा, सबसे पहले हेडिंग लिखते हैं। हेडिंग एकदम सेंटर में लिखनी लेटर के। फिर लेफ्ट राइट हैंड साइड पे आपने क्या लिखना है, आपको डेट लिखना है नंबर 2 पे। फिर नंबर 3 पे क्या आएगा, रेफरेंस नंबर। सर यहाँ पे याद रखना है, हेडिंग में आपको कंपलसरी आता है CIN number. ये कैसे लिखना है, ये 21 डिजिट का होता है। सर रेफरेंस नंबर कैसे लिखना है, बहुत सारे बच्चे को रेफरेंस नंबर लिखने भी नहीं आता है, यहाँ पे मिस्टेक कर बैठते हैं। तो ये भी मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि कैसे रेफरेंस नंबर लिखा जाता है किसी भी कंपनी का। बी केयरफुल। और वो सिर्फ एग्जाम के लिए नहीं, रियल लाइफ में भी इसी तरह लेटर के रेफरेंस नंबर लिखे जाते हैं, जिसके बेस पे इनवर्ड और आउटवर्ड वो सेक्रेटरी मेंटेन करते हैं। तो बी केयरफुल। इनसाइड एड्रेस मतलब क्या बेटा, रीडर का एड्रेस। यहाँ पे बहुत सारे बच्चे एड्रेस लिखना ही भूल जाते हैं या लिखते ही नहीं है कंटाल के। वो बच्चे जो कभी कभी लेक्चर्स बैठते हैं, जो एक दिन पहले प्रिपेयर होते हैं, तो यहाँ पे लोग मार्क खो बैठते हैं। और याद रखना, यहाँ पे तो पूरी छूट दी गई है, अपने मर्जी के एड्रेस लिखो, जो एड्रेस समझता है। टेक्स्ट बुक में दिए वो नहीं लिख के आपका एड्रेस, आपके मामा का एड्रेस, आपका एड्रेस, आपकी चाची का एड्रेस लिख दिया तो भी चलेगा भाई, पर एड्रेस होना चाहिए। थोड़ा ढंग का एड्रेस लिखना, वो खाऊ गली के पीछे, राशन कार्ड के सामने, ऐसा सब मत लिखना। एक सिस्टम बताऊंगा वो लिखना, तो आपको मार्क्स भी मिलेंगे और इजीली आप समझ भी जाओगे। जी हाँ, तो सबसे पहले याद रखना लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड का केयर करना। आपके राइट हैंड साइड पे डेट आएगी, लेफ्ट हैंड साइड पे रेफरेंस नंबर, इनसाइड एड्रेस आएगा। फिर आपका सेंटर में सब्जेक्ट लिखोगे। ये सब्जेक्ट कहाँ से लिखना है, तो सब्जेक्ट बहुत ईजी होता है बेटा, जो आपका क्वेश्चन होता है ना वही आपका सब्जेक्ट बन जाता है।
सब्जेक्ट का मतलब है reason to write the letter, क्यों आप लेटर लिख रहे हो। ये सब्जेक्ट पढ़ के ही सामने वाले को समझ में आता है कि लेटर के अंदर लिखा हुआ क्या है, राइट। आगे सैल्यूटेशन, सैल्यूटेशन का मतलब अगर याद नहीं है तो याद कर दूं, रिस्पेक्ट है ना। हम लोग मिलते हैं ना अपन रोड पे, क्या भाई कैसे हो, क्या बनता है भाई, वही वाला बनता है, वही वाला भाई। लेटर में dear sir, dear madam, right. तो ये रिस्पेक्ट टूवर्ड द रीडर है, देनी जरूरी है। उसके बाद कहानी शुरू करनी है। बहुत सारे बच्चे पहले सब्जेक्ट के पहले डियर सर रिस्पेक्टेड सर कर डालते, फिर सब्जेक्ट लिखते। जी नहीं, पांचवें नंबर पे क्या आएगा सब्जेक्ट, उसके बाद ही सैल्यूटेशन, उसके बाद हम लिखेंगे बॉडी ऑफ लेटर। और याद रखना आपका जो बॉडी ऑफ लेटर है वो नहीं लिखा और सिर्फ तुमने कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज सिग्नेचर करके आ गए तो उसको बॉडी ऑफ लेटर नहीं बोलते, उसको फॉर्मेट नहीं बोलते, उसका जीरो मार्क्स मिलेगा एग्जाम में, जीरो। बी केयरफुल, आपको बॉडी ऑफ लेटर लिखना ही लिखना है, चाहे गलत लिखो। अगर वहां पे गलत लिखा हुआ होगा तो भी आपको डेढ़ मार्क्स मिलेगा। फाइव मार्क के लेटर में आपको वन एंड हाफ मार्क मिलेगा। कब? जब आपने बॉडी ऑफ लेटर अटेम्प्ट किया है। और वो गलत क्या लिखना है ना, अगर कोई बच्चा अगर वीडियो पे है, अगर नया वीडियो समझ में नहीं आ रहा है पूरा, और थोड़ा बहुत भी लिखना, क्या लिखना ना वो मैं बता दूंगा, जिसके बेस पे यहाँ पे कम से कम आप ढाई मार्क्स स्कोर कर जाओगे, कम से कम ढाई मार्क्स स्कोर कर जाओगे। समझ में आ रहा है बेटा? चलिए तो शुरू करते हैं पूरा वीडियो। अगेन यही हेडिंग, हेडिंग, हेडिंग में हम लिखे क्या सर? तो हेडिंग में हमें लिखना क्या बेटा? हेडिंग में हमें लिखना है name and address of the company, ठीक है। और उसके नीचे अब एड्रेस तीन टाइप के होते हैं बेटा, प्यार से समझो जरा। एड्रेस एक वो जो रजिस्टर्ड एड्रेस होता है, दूसरा होता है वेबसाइट एड्रेस और तीसरा होता है ईमेल एड्रेस। ये तीनों भी चीज एड्रेस में ही आएगी, समझ में आ रहा है आपको? बट हाँ वो लिखते कैसे है वो बताऊंगा। सी I N number का आज खेल खेलने वाले बेटा, आज मैं जादू बताने वाला हूँ सी I N number का। टोटल कितने डिजिट का सी I N number है? इक्कीस डिजिट का। जरा ध्यान से समझो और प्यार से समझो, मैं बताता हूँ वो समझो जरा बेटा। सी I N number कैसे लिखना है, कैसे ड्राफ्ट करना है वो बताने जा रहा हूँ मैं आपको। बहुत बड़ा सिस्टम है, सिंपल लैंग्वेज में दो मिनट दोगे तो आपको सी I N number समझ में आ जाएगा। पहले लिखते हैं सी I N, ठीक है। ये कितने डिजिट का होगा बेटा? ट्वेंटी वन अल्फा न्यूमेरिकल कोड है। क्या है बेटा ये? सर ये अल्फा न्यूमेरिकल कोड है, मतलब मैं बोलूं सी I N number देख के कंपनी की पूरी जन्म कुंडली खुल जाती है। कंपनी कब रजिस्टर हुई, कंपनी कहां पे रजिस्टर हुई है, कंपनी का नंबर क्या, ये सब मिल जाता है। कंपनी प्राइवेट कंपनी है, पब्लिक कंपनी है, कौन से स्टेट में रजिस्ट्रेशन, सब पता चलता है। इसके लिए मैंडेटरी किया गया है। आप बच्चों याद रखना, सी I N number लिखना मैंडेटरी हो गया है। मैंडेटरी मतलब सर कंपलसरी। अगर सी I N number नहीं है और अगर पेपर चेकर स्ट्रिक्ट है तो आपको जीरो मार्क्स देने की भी एलिजिबिलिटी रखता है। अगर सी I N number नहीं है तो मार्क्स जीरो दे देगा, ये ध्यान रखना बेटा। तो C I N number total twenty one digit का लिखना ही लिखना है, ठीक है। तो प्यार से समझाता हूं कैसे लिखना है। बोलो वन टू थ्री, बोलो वन, मैं कहां पे लिख रहा हूं ध्यान देना, वन टू थ्री, एक दो तीन लिख दिया, एक दो तीन, है ना माधुरी का गाना, एक दो तीन चार पाँच छह सात, इतना याद रखना भैया, एक दो तीन, बीच में मैंने गैप छोड़ा है वो याद रखना। और यहाँ पे फिर क्या करोगे बेटा, तीन के बाद चार उधर मत ले जाना, चार को आगे लेके आओ, एक दो तीन चार पांच, ऐसे लिखोगे चार पांच, और ये जो छह है उसको बाहर लेके आओ ऐसे, एक दो तीन चार पांच छह, याद रहेगा बेटा, एक दो तीन, एक अंदर दो बाहर तीन अंदर, तो एक दो तीन चार पांच छह, याद रहेगा कि नहीं, पक्का। चलो ये एक दो तीन क्या है पहले वो समझो। ये जो एक दो तीन है, ये एक दो तीन है वो अल्फा है, क्या है बेटा, अल्फाबेट है, क्या है बेटा, अल्फाबेट है। और ये चार पाँच छह जो वो क्या है बेटा, नंबर है, क्या है बेटा, नंबर, क्या है बेटा, नंबर। यहाँ पे कोई भी पांच नंबर, यहाँ पे कोई भी चार नंबर और यहाँ पे कोई भी छह नंबर लिख दीजिए, ठीक है, कोई भी, कोई भी, ओके। और ये जो वन टू थ्री दिख रहा है ना, वो क्या दिख रहा है आपको, अल्फाबेट। अल्फाबेट में एबीसीडी में ठोक क्या जाना, क्या ठोकना है वो बता रहा हूँ, ध्यान देना। लिखने का है लव महाराष्ट्र पब्लिक, क्या लिखोगे, लव महाराष्ट्र पब्लिक। तो एल फॉर लव, महाराष्ट्र का क्या आएगा बेटा, एम एच महाराष्ट्र, ये क्या दिखा है, स्टेट दिखा रहा है, एम एच महाराष्ट्र। और यहाँ पे public, public limited company, public limited company. Actually यहाँ पे तीन ऑप्शन आते हैं आपको लिखने के लिए, एल भी लिख सकते हो या फिर आप अनलिस्टेड कंपनी, जो लिस्टेड कंपनी है वो एल लिखती है, अनलिस्टेड कंपनी यू लिखती है, पर अपन एल ही लिखेंगे हर बार। महाराष्ट्र लिख सकते हो, गुजरात लिख सकते हो, जिस स्टेट में हो उसका शॉर्ट फॉर्म। ये रिक्शा के ऊपर भी लिखा था एम एच, ठीक है, ये नहीं बाहर हो तो याद रखना, कोई भी स्टेट की रिक्शा देख लो, कोई भी स्टेट की कार देख लो, उसके ऊपर थाना तो टी एच लिखा होगा, जी जी जे यू लिखा रहेगा गुजरात। तो ये जो शॉर्ट फॉर्म है ना वो यहाँ पे लिखना, आप कौन से स्टेट में रजिस्टर है उसके दो अल्फाबेट होते हैं। फिर यहाँ पे कंपनी है public limited company, private limited company या फिर वन पर्सन कंपनी ओपीसी। जी हाँ, ये तीन सिचुएशन होती है, but I prefer always public limited company लिखो, कोई लोचा नहीं होगा। समझ में आया क्या? पहले अल्फाबेट समझ में आया? तो कौन से कौन से अल्फाबेट लिखने हैं अपने को बेटा, L M H public limited company love Maharashtra, याद रहेगा। ये वन टू थ्री हो गया। अब मैं आपको बता रहा हूँ नंबर, नंबर कोई भी लिख दो बेटा, कोई भी नंबर, कोई भी।
कितने नंबर लिखने? छह। तो यहाँ पे मैं क्या छह नंबर लिखता हूँ, देखो मैं मेरी मेरी डेट लिखता हूँ, बर्थ डेट, मेरी मम्मा का बर्थ डेट लिखता हूँ और मेरे पापा का बर्थ डेट लिखता हूँ। मेरा बर्थ डेट था नाइनटीन, मम्मा का बर्थ डेट है पंद्रह और पापा का बर्थ डेट है ट्वेंटी वन। ये हो गए छह डिजिट। इससे कोई मतलब नहीं कौन से छह नंबर लिख लो, लिख दो कोई भी छह नंबर, ठीक है। फिर सर वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स लिख, अरे भाई लिखना अपना बर्थ डेट, ठीक है। फिर एनी फोर, तो यहां से कोई भी चार नंबर उठा लो, कोई भी चार नंबर, कोई भी चार नहीं समझता तो आपकी जन्म कौन से साल में तुम पैदा हुए थे वो लिख दो। मैं पैदा हुआ था 1984 का बॉर्डर हूँ, तो यस 1984। ये क्या दिखा रहा है अपने को, ईयर दिखा रहा है क्या बेटा, कौन से साल में कंपनी रजिस्टर हुई थी। और यहाँ पे कोई भी पांच नंबर वो कंपनी के रजिस्ट्रेशन नंबर है। तो यहाँ पे क्या करने का पता है क्या, यहाँ से कोई एक नंबर गायब कर दो छह में से, तो मैंने वन गायब कर दिया तो nine one five two one लिख दिया तो भी चलेगा, कोई गलती नहीं है, कोई मिस्टेक नहीं है, ऐसा नंबर हो सकता है। ये मेरा बन गया सी आई नंबर ट्वेंटी वन डिजिट का। आज से मेरा बच्चा कभी भी सी आई नंबर में गलती नहीं करेगा, ये मुझे श्योर हो चुका है। याद रहेगी, माधुरी अपने को सी आई नंबर लिखने को सिखाएगी, एक दो तीन चार पाँच, याद रखना बेटा। तो सी आई नंबर मिस्टेक नहीं होगी, पक्का पक्का। सर एक बार प्लीज रिवाइज करा दो सर, कैसे लिखोगे, सी आई एन फिर एक दो तीन, तो पहले अल्फाबेट लिख दो, एक दो तीन, अल्फाबेट में क्या, love Maharashtra public limited company या कंपनी लिमिटेड बाय पब्लिक। मैं बताता हूं आपके लेटर में कहां पे लिखा है, देखो यहाँ पे पब्लिक कंपनी लिमिटेड, तो पीसीएल कर देंगे हम लोग, चलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख देते बेटा PCL public company limited, private company limited, one person company limited, तो याद रहेगा आपको। तो वन टू थ्री हो गया। अब क्या लिखना है, फोर फाइव सिक्स, यहाँ पे क्या लिखोगे बेटा, फोर फाइव और सिक्स, ये सिक्स में कोई भी छह नंबर मैंने लिख दिया नाइनटीन फिफ्टीन ट्वेंटी वन। फिर यहाँ पे मेरा जन्म तारीख नाइनटीन एटी फोर, आप अपना जन्म तारीख लिख देना, कोई दिक्कत नहीं, कौन से साल में जन्मे हो आप लोग। और फिर यहाँ पे कोई भी नंबर मैं लिख देता हूँ, पांच नंबर लिखना, ट्वेंटी टू जीरो वन वन तो भी चलेगा, कोई इशू नहीं है, कोई इशू नहीं। पर इसको अलग अलग मत लिखना, एक साथ में लिखना, L twenty two zero eleven Maharashtra nineteen eighty four public company limited, ठीक है। और लास्ट में नंबर लिखिए one nine one five two one, ये अपना रजिस्ट्रेशन नंबर है। This is my C I N number. तो बच्चा आज से सी आई नंबर लिखना सीख गए आप लोग सब।
ये जादू Ajay sir का। जी हाँ बच्चा, सी आई नंबर समझ गया सबको, पहले ये ये कंफर्म करो, समझा? ठीक है। अब मैं आपको सिखा रहा हूँ रेफरेंस नंबर लिखना। क्या लिखना सिखा रहा हूँ बेटा? रेफरेंस। ये दो चीज सीखनी है, उसके बाद तो सब फेकोलॉजी है। जी हाँ, बहुत सारे बच्चे गलती कर देते हैं। तो यहाँ पे रेफरेंस नंबर कैसे लिखते हैं, तो रेफरेंस नंबर लिखने के लिए आपको क्या करना है बेटा, पहले ध्यान से एक बार समझ लो। जी हाँ सर, टेक्स्ट बुक में ऐसा लिखा है, टेक्स्ट बुक में ऐसा लिखा है, छोड़ दो। ये देखो यहाँ पे क्या लिखा है, ली एल लिखा है ना, वहां पे एल हटा के अपन क्या कर देंगे, एल। उन्होंने यू लिखा है, अपन एल लिख देंगे यहाँ पे एल, ठीक है। ये दो डिजिट, ये तीन, वन टू थ्री आ गया। फिर यहाँ पे आएगा फोर, दो हजार के साल में था, फाइव, ये फाइव आ गया आपका, और ये आ गया आपका सिक्स, वन बेटा one two three four five six, right my dear student, याद रहेगा इतना। रेफरेंस नंबर की बात करते हैं बेटा, यहाँ पे रेफरेंस नंबर कैसे बनता है, तो यहाँ पे पहले रेफरेंस नंबर पहले कंपनी का शॉर्ट नेम, शॉर्ट नेम क्या बनेगा, सी एम एल। तो मैं रेफरेंस नंबर बनाऊं, ध्यान से देखना बेटा, रेफरेंस नंबर कैसे बनेगा, सी एम एल, राइट। जो भी नाम लिखा रहेगा आपने, आपने सोनू मोनू कुछ भी लिखा रहेगा, उसका तीन वर्ड ले लेना, शॉर्ट नेम बन जाएगा। फिर स्लैश करोगे, ये क्या लिखा है, एम आर। एम आर मतलब क्या बेटा, मेंबर। क्वेश्चन में देखना आप लेटर किसको लिख रहे हो, लेटर मेंबर को लिखोगे। देखो तीन ही सिचुएशन है, या तो लेटर मेंबर के लिखोगे, या तो लेटर डायरेक्टर को लिखो, सॉरी डिपॉजिटर को लिखोगे, या तो डिबेंचर होल्डर को लिखोगे, ठीक है। तो अगर मैं मेंबर को लिख रहा हूँ तो एम आर, इससे मालूम पड़ता है आप लेटर किसको लिख रहे हो। फिर एम आर के बाद में क्या बेटा आपको एम आर, यहाँ पे सी एस लिखा है, मतलब शेयर सर्टिफिकेट। मेंबर को क्यों लेटर लिख रहे हो, ये शेयर सर्टिफिकेट का लेटर है, इसके लिए लिख रहे हो। सर कितना नंबर का लेटर है, यहाँ पे नंबर कोई भी लिख दो, मैंने लिख दिया पांच, तुमने लिख दिया दस, पंद्रह, पच्चीस, चलेगा। और कौन से साल में लेटर लिखे, तो यहाँ पे देखो तुमने लिखा नाइनटीन, तो अप्रैल से मार्च का साल चलने वाला है, तो यहाँ पे नाइनटीन लिखा, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ नाइनटीन ट्वेंटी। अगर यहाँ पे मैंने ट्वेंटी ट्वेंटी लिखा रहता तो यहाँ पे लिखता ट्वेंटी ट्वेंटी वन, यहाँ पे मैंने ट्वेंटी वन लिखा है तो ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू। समझ में आया बेटा? ये बन जाएगा अपना रेफरेंस नंबर। रेफरेंस नंबर लिखना प्रॉपर लिखना है बेटा, गलती मत करना, ठीक है। इतना समझ में आया सबको? पक्का श्योर हो जाओ। मतलब मेरे बच्चों को रेफरेंस नंबर भी लिखना आ गया और मेरे बच्चे को सी आई नंबर लिखना आ गया। अगर ये सी आई नंबर नहीं लिखोगे तो मार्क्स नहीं मिलेंगे। सो प्लीज Ajay sir की टेक्निक को याद रखना और आगे बढ़ जाना। क्या लिखोगे? एक दो तीन, फिर क्या लिखोगे बेटा? चार पाँच छः। ये एक क्या है? अल्फाबेट है। ये क्या है? अल्फाबेट है। ये भी क्या है? अल्फाबेट है, ठीक है। अल्फाबेट में क्या यूज करने का अपने को? ऑलवेज एल, फिर क्या यूज करोगे? M H, love Maharashtra public company limited. यहाँ की पब्लिक बहुत पसंद आती है हमको भैया।
फिर यहाँ पे क्या लिखोगे, छह नंबर लिखोगे, कोई भी छह, यहाँ पे कोई भी चार, ये चार आपका ईयर लिख देना, 1984 का मॉडल हूँ मैं, जन्मा था। यहाँ पे मेरी बर्थ डेट, मम्मा का बर्थ डेट, पापा का बर्थ डेट, और यहाँ पे कोई भी, कोई भी पांच नंबर, वहां से एक नंबर गायब करके लिखा तो भी चलेगा, नाइनटीन ट्वेंटी वन वन चलेगा, समझा? पक्का गलत ही लिखा है पर लिखने का तरीका सही होना चाहिए। सो होप आपको रेफरेंस नंबर समझ में आ गया होगा बेटा, आपको सीआई नंबर लिखना आ गया, बस ये दो चीज आपको आ गई तो आपका लेटर हो जाता शुरू। जी हाँ, फिर आपको क्या करना है, आपको सब्जेक्ट लिखना है, सैल्यूटेशन लिखना है। और भैया यहाँ पे जब आप लेटर लिखते हो, लेटर को ऑलवेज कितने पार्ट में कंप्लीट करना है, थ्री पार्ट में। कितने पार्ट में कंप्लीट करना है, थ्री। फर्स्ट इंट्रोडक्शन करना है कि भाई ये लेटर कौन लिख रहा है, तो ऑलवेज याद रखना है इंट्रोडक्शन सबका सेम रहेगा। आप एक ही चीज लिखोगे, I am directed by board of director. क्या करना चाहता हूं, this is inform to you that. अब कंपनी की कोई भी मीटिंग हुई होगी, बिना मीटिंग के तो काम होना ही नहीं है, और मीटिंग के अंदर रिजोल्यूशन पास होना है। ये फिक्स लाइन है बेटा, ये कसम खा लो कि ये फिक्स लाइन है। कोई भी लेटर वो लोग पूछ ले, कोई भी लेटर पूछ ले, लेटर को शुरू होने के पहले आप ये लाइन लिख दोगे बॉडी ऑफ लेटर में, मतलब कि ये वो बच्चे जो डेढ़ मार्क लेना चाहते हैं उनके लिए महामंत्र है। क्या लिख दूंगा मैं, क्या लिख दूंगा मैं बेटा, शुरू कैसे करूंगा? पहला इंट्रोडक्शन, I am directed, मुझे, मैं डायरेक्ट हुआ हूं, मुझे डायरेक्ट किया है बाय कौन बेटा, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर। क्या बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने इन्फॉर्म किया है कि this is inform you that. तो इसके बाद में क्या होता है, the company meeting has conducted. Company में या तो जनरल मीटिंग हुई होगी, शेयर होल्डर मीटिंग हुई होगी, या board of board of director की मीटिंग हुई होगी। वो मीटिंग लिखो, उसका रिजोल्यूशन लिखो और सब्जेक्ट लिख दो, खत्म। सब्जेक्ट लिख दो, आपका ये फेकोलॉजी तैयार हो जाता है। अगर आपको मार्क्स चाहिए डेढ़ मार्क्स तो आपको आसानी से मिल जाएगा और डेढ़ का दो भी हो जाएगा, चिंता मत करना। पर बच्चा मैं यहाँ पे पढ़ाने आया हूँ, आपको डिटेल में आंसर बाहर करवाने आया हूँ, मेरी जवाबदारी है, तो वो आगे बढ़ते अपन अपने पीपीटी में। सो फिर कॉम्प्लीमेंट्री सिग्नेचर और इंक्लोज अगर दिया है तो लिखना है, नहीं है तो नहीं है तो मत लिखना जबरदस्ती, ठीक है। चलिए देखते हैं स्पेसिमेन ऑफ लेटर। पहला जो मोस्ट इंपॉर्टेंट लेटर है, मैक्सिमम टाइम रिपीट हुआ है, वो है letter of issue of share certificate. जी हाँ, कंपनी जब शेयर सर्टिफिकेट इशू करती है, फर्स्ट हमने सरकमस्टेंस में पढ़ा था, फर्स्ट लेटर कौन सा है, लेटर ऑफ शेयर सर्टिफिकेट। उसमें लिखना क्या है, ये एक इंफॉर्मेशन है जिसको आपको कहीं पे भी यूज नहीं करना है। A share certificate is a registered document, हम सबको पता है, ऑफ अ टाइटल, जहां पे ओनर का नाम लिखा हुआ होता है। The share holder issue by the company. जी हाँ, शेयर सर्टिफिकेट इशू कौन करेगा? कंपनी इशू करेगी, with the common seal and stamp and sign by two director and counter signature of secretary. ये ले जो शेयर सर्टिफिकेट होता है उसके ऊपर दो डायरेक्टर की sign, counter signature of secretary और कॉमन सील होनी जरूरी है। Every company must issue the dispatch the share certificate of allotment within two months. जिस दिन आपको शेयर अलॉट होते हैं उसके दो महीने के अंदर अंदर आपके घर पे शेयर सर्टिफिकेट आ जाना चाहिए, ठीक है। As per the request of allotment या allottee, company send the letter for issue of share certificate. जी अगर आपने रिक्वेस्ट किया है तो आपके घर पे लेटर आएगा। द लेटर के अंदर क्या लिखा होता है? Contain the information about the issue of share certificate. क्या हमारी कंपनी आपको शेयर सर्टिफिकेट इशू कर रही है, folio number, share certificate number क्या रहेगा, डिस्टिंक्टिव नंबर क्या रहेगा, टोटल शेयर कितने आपने खरीदे वो भी उसमें लिखा होगा। According to SEBI the circular company are required to send share certificate by register post. ये जो लेटर होगा वो इस तरह का एक रजिस्टर पोस्ट होगा जिसके ऊपर लिखा था रजिस्टर पोस्ट, आपका नाम एड्रेस करके सील करके आपके घर पे भेज दिया जाता है, राइट। अब लेटर शुरू करते बेटा। एक एक पार्ट आपको बहुत प्यार से शांति से बाहर करवाने वाला हूं। आज मेरे साथ में आप लेटर पढ़ लो और आज का लेटर को रट्टा मार लो। सिर्फ काम ये करना कि रोज रात को सोने के पहले एक बार गो थ्रू कर लेना, तो एग्जाम तक आपको याद रहेगा, या फिर Ajay sir का वीडियो सुन लेना भैया तो समझ में आ जाएगा। सबसे पहले मैंने लिखा कंफर्ट मोटर। जी हाँ, एग्जाम में एकदम कंफर्ट होके जाना, आराम से जाना। आप कंफर्ट लिखो, आप लग्जरी लिखो, आप यहाँ पे कुछ भी नाम लिख दो, सोना मोटर लिमिटेड लिख दो, मोटर मत लिखो, इंजीनियरिंग लिमिटेड लिख दो, कुछ मत लिखो, आपको जो समझता है, सनमून लिमिटेड, या मैं लिखता हूँ यहाँ पे कोई भी नाम बेटा जो आपको समझता है। जी आप कोई कंपल्सरी नहीं कि आपको यही लिखना है, पर मेरी रिक्वेस्ट है एक एड्रेस बाहर कर लो जो सब लेटर में लिख देना, कोई दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि उन्होंने कोई फिक्स फॉर्मेट या फिक्स लेटर के एड्रेस अपने को बताया नहीं है, तो अपनी मर्जी से अपन कोई भी लेटर लिख सकते हैं या कोई भी एड्रेस लिख सकते हैं। तो एड्रेस फिक्स रखना अपना बेटा, एक बार एड्रेस रख लो, हर में एक ही चेप देना। कंफर्ट मोटर लिमिटेड, क्या बोला बेटा अपने को? ये वर्ड यूज करना है रजिस्टर ऑफिस, क्योंकि यहाँ पे अपन कौन सा एड्रेस लिखते हैं, रजिस्टर रजिस्टर एड्रेस लिखते हैं। तो कंफर्ट मोटर का रजिस्टर एड्रेस कहाँ पे, वो लेटर, कितने एड्रेस आएंगे, तीन, रजिस्टर एड्रेस, वेबसाइट एड्रेस और ईमेल एड्रेस। ये तीन चीज लिखनी है आपको, रजिस्टर एड्रेस, वेबसाइट एड्रेस और ईमेल एड्रेस क्या है भाई? A thirty Ambuja tower, MG road, camp, Poona four double one zero double one. यहाँ पे मुंबई भी कर दिया तो कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। महाराष्ट्र कर दो, पुणे कर दो, जो करना है कर दो भाई, कोई दिक्कत नहीं, कोई पूछने आने वाला नहीं है। सर अगर कुछ बदली के कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। एड्रेस अपने मर्जी से, सिर्फ इतना लिखना जरूरी है। रजिस्टर ऑफिस आगे हेडिंग में, उसके बाद पहले कंपनी का नाम, फिर रजिस्टर ऑफिस, फिर पीछे एड्रेस। ज्यादा लंबा चौड़ा नहीं लिखना है, वो खाऊ गली के पीछे, राम चाचा की नगर के नीचे, ऐसा नहीं भाई, ये सब मत करना। सिंपल लिख देना अंबुजा टावर या आ, आ, अदानी टावर या फिर आ, Tata tower, MG road, Pune या मुंबई, ठीक है, सिंपल तुरंत। सेकंड क्या लिखना कंपलसरी है? सीआई नंबर। क्या लिखना जरूरी है बेटा? CI number. तो यहाँ पे क्या लिख दोगे? एल। क्या लिख दोगे बेटा? एल। क्या लिख दोगे बेटा? एल, ठीक है। यू नहीं लिख के क्या लिखोगे? एल। सर बुक में तो यू लिखा, अरे भाई तुम एल लिखो ना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो मैंने आपको पहला था ना, पहले क्या आएगा, पहला कौन सा नंबर आएगा? One two three, L Maharashtra public limited company. फिर आएगा यहाँ पे फोर फाइव सिक्स, कोई भी फोर नंबर, कोई भी फाइव नंबर, कोई भी सिक्स नंबर। ये जो है ना आपको ईयर बता रहा है, क्या बता रहा है बेटा? ईयर, किस साल में कंपनी। तो अब मेरे को तो लगता है आपका बर्थ, बर्थ जन्म का ईयर लिख देना तो भी काम हो जाएगा। यहाँ पे थर्टी जीरो फोर डबल सेवन, कोई भी नंबर लिख दो, वही नंबर यहाँ पे रिपीट कर दे तो भी चलेगा, याद रखा। पर नंबर यहाँ पे पांच होने चाहिए, यहाँ पे छह होने चाहिए और यहाँ पे चार ही होने चाहिए। Clear everyone? चलिए आगे सीआई नंबर समझ में आया बेटा। फिर लिखेंगे हम लोग वेबसाइट एड्रेस। क्या लिखेंगे? वेबसाइट अपने मर्जी से बनाना है। मैंने लिख दिया वेबसाइट क्या क्या, डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट, क्या लिख दिया बेटा? W W dot, W W dot, फिर ये नाम कंफर्ट मोटर्स डॉट कॉम, खत्म। W W dot comfort dot com, खत्म। फिर ईमेल बनाने के तो लिख दिया कंफर्ट थर्टी वन या थर्टी सिक्स या वन, जो लिखना है, at the rate Gmail dot com. मतलब कंपनी के नाम से ही वेबसाइट भी बन जाएगी, कंपनी के नाम से ईमेल एड्रेस भी बन जाएगा। Right my dear student. Sir यहाँ पे क्या लिखेंगे? जिस दिन आप लेटर लिख रहे हो उस दिन की तारीख। तारीख का बड़ा खेल है बेटा, ध्यान देना। कौन से साइड लिखोगे? राइट हैंड साइड। कहाँ पे लिखोगे? Right hand side. Without date letter is incomplete, वो भी ध्यान रख लेना। सो ट्वेल्थ नवंबर 2019 को अपन लेटर लिख रहे हैं। कब लेटर लिख रहे हैं जरा बोल दो फटाफट चैट बॉक्स में। ट्वेल्थ नवंबर 2019। चलिए ठीक है, नेक्स्ट क्या लिखोगे आप लोग बेटा उसके बाद?
आपका फोन नंबर कौन सी साइड है बेटा, left hand side. Left hand side में क्या आएगा आपका फोन नंबर लिखोगे, कोई भी डमी फोन नंबर, कोई भी फैक्स नंबर चलेगा। उसके बाद में वेरी इंपॉर्टेंट आपका रेफरेंस नंबर। मैंने आपको बताया रेफरेंस नंबर कैसे बनता है। शॉर्ट नेम लिखना है कंपनी का, C M L, C M L या C M R, Comfort Motors Limited. फिर आप ये लेटर किसको लिख रहे हो, तो आपके मेंबर को, तो एम आर लिखना है, ठीक है। क्यों लिख रहे हो, तो शेयर सर्टिफिकेट दे रहे हो, तो एम आर सी एस लिख दिया मैंने, ठीक है। फिर नंबर लिखना है क्या, थर्टी, ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव, कोई भी नंबर लिखो चलेगा। तो सबसे पहले कंपनी का शॉर्ट नेम, किसे लेटर लिख रहे हो, तो मेंबर को लिख रहे हो, क्यों लिख रहे हो, शेयर सर्टिफिकेट देने के लिख रहे हो, और सिर्फ एम आर लिख दे तो भी चलेगा, मार्क्स नहीं कटेगा। फिर आपका लेटर नंबर, और यहाँ पे लिखना है ईयर, क्या लिखना है बेटा, ईयर, क्या लिखना है, ईयर लिखना है, ईयर क्या लिखो बेटा, ईयर लिखोगे। कौन सा ईयर है यहाँ पे, नाइनटीन ट्वेंटी का ईयर है, ठीक है। रेफरेंस नंबर समझ में आया। फिर उसके बाद क्या लिखोगे बेटा आप लोग, सामने रीडर का एड्रेस। अभी भाई क्वेश्चन में बोला नहीं क्या इसको लेटर लिखो उसको लेटर लिखो, जो याद आता है वो लिखो। Mister Jain Modi, mister Raman, mister Chhagan, mister Ram, mister Shyam, mister Gogali, mister Ambuja, mister Altaf, mister कुछ भी लिखो, शहबाज, अल्ताफ, रफीक, जो लिखना है लिखो भैया, कोई रोक टोक नहीं है, किसकी भी रोक टोक नहीं है यहाँ पे, ठीक है। तो मिस्टर जयंत मोदी, फिर से एड्रेस वेरी शॉर्ट में खत्म करना है, यहाँ पे रजिस्टर वर्ड यूज मत करना क्योंकि मेंबर को लिख रहे हो। यहाँ पे लिखा Abhiman apartment thirty L B road Pune. जरूर नहीं कि यहाँ पे पुणे लिखे तो यहाँ पे भी पुणे लिखो, यहाँ पे पुणे लिखो, यहाँ पे महाराष्ट्र लिखो, या मुंबई लिखो, यहाँ पे मुंबई लिखो, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलो फिर हो गया। सबसे पहले कंपनी का एड्रेस, फिर सी आई नंबर, फिर website address, email address, date. यहाँ पे अपन ने फोन नंबर लिखा, फैक्स नंबर लिखा, रेफरेंस नंबर इंपॉर्टेंट है, रेफरेंस नंबर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर आपका इनसाइड एड्रेस लिखना है, फिर सब्जेक्ट। सब्जेक्ट तो कहाँ से मिल जाएगा अपने को, क्वेश्चन से मिल जाएगा। क्वेश्चन में क्या लिखा था, इश्यू ऑफ शेयर सर्टिफिकेट, बस, ठीक है। किसको लेटर लिख रहे हो उसको सैल्यूटेशन करो, सलामी करो, क्या हुआ है क्या अंटा है, वैसे वाला, डियर सर, क्या लिखोगे बेटा, dear sir, respect to what the reader, right. चलिए अब कहानी अपन शुरू करते हैं, कहानी अपन शुरू करते हैं। सबसे पहले क्या लिखोगे, तो अपनी फिक्स लाइन लिखोगे, I am a directed by. जी हाँ, इसके पहले एक लाइन लिखनी है आपको, जो मैं अभी बता रहा हूँ आपको, ये ऐड करना है आपको। यहाँ पे लिखोगे I am directed by board of directors, फिर ये लाइन आएगा, this is informing you that as per your request of application. अब बेटा बहुत प्यार से सेक्रेटरी बोलता है I am a directed by board of director, this is informing you that, मैं इन्फॉर्म करना चाहता हूँ कि भाई तूने पहले हमें लेटर लिखा था, हम मेंबर को, सेक्रेटरी मेंबर को बोल रहे हैं कि आपने जो अप्लाई किया था उसका मैं रिप्लाई दे रहा हूँ, आपने जो अप्लाई किया था उसका मैं रिप्लाई दे रहा हूँ। तो बेटा फिर से बहुत प्यार से I am directed by board of director, this is informing you that in reply of your application number, मैं क्या कर रहा हूँ, सेक्रेटरी यहाँ पे क्या कर रहा है, रिप्लाई कर रहा है। बेटा याद रखना शेयर सर्टिफिकेट क्या कर रहा है बेटा, रिप्लाई कर रहा है। शेयर सर्टिफिकेट क्या कर रहा है, reply. This is the reply of your request application. तुमने पहले क्या किया था, रिक्वेस्ट किया था, एप्लीकेशन नंबर 51, 52, 53 कुछ भी लिखो। तो पहली लाइन याद रह जाएगी आप लोग को। क्या लिखोगे पहली लाइन? चलो मैं बाहर कर रहा हूँ, मेरे साथ में बाहर कर ही लो यहाँ पे अभी का अभी, ठीक है, फिर के लिए बात के लिए कुछ नहीं छोड़ना। क्या लिखोगे बेटा पहली लाइन में? डायरेक्ट मैं बॉडी ऑफ लेटर लिख रहा हूँ, ध्यान देना। क्या लिखोगे? I am directed by board of director, क्या करने वाला हूं मैं आपको, दिस इज, क्या करने वाला हूं मैं बेटा, this is inform you that, मैं आपको इन्फॉर्म करना चाहता हूं क्या कि ये क्या कर रहे हैं हम लोग बेटा, ये क्या कर रहे हैं हम लोग बेटा यहाँ पे, this is inform you that as per your, क्या मिला बेटा ये अपने को, क्या मिला है, एज पर योर, तेरा हमें क्या मिला था, एज पर योर क्या मिला था, रिक्वेस्ट एप्लीकेशन नंबर 30, ठीक है, नो प्रॉब्लम। तो I am director board of director, this is informing you that as per your request application number. जी हाँ, इसने रिक्वेस्ट किस चीज का किया था बेटा, रिक्वेस्ट किस चीज का किया था, request application number, I am hereby authority to issue you share certificate. जी हाँ, I am hereby authority, मुझे क्या मिल चुकी है, authority to issue you share certificate. बस ये दो लाइन याद रखनी है, ठीक है। तो याद हो गई होगी आप लोगों को, मैं फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूँ दो लाइन। क्या लिखोगे, the I am a directed by board of director, this is informing you that, this is informing you that. मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पे, your as, as per your request application, as per your request application number, I am hereby authority. क्या बोलो बेटा, I am hereby authority to issue you a share certificate. इतना बैड हो गया बेटा, पक्का इतना बैड हो गया। चलो सेकेंड पैराग्राफ में बात करते हैं। मतलब यहाँ पे क्या कर रहे हैं, सेक्रेटरी पहले बता रहे हैं कि आपने मुझे अप्लाई किया था, मैं आपको रिप्लाई कर रहा हूँ कि मैं, मुझे मेरे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने अथॉरिटी दी है to issue a share certificate to you, ठीक है। ये मैंने उसको प्रॉमिस बता दिया कि मैं आपको शेयर सर्टिफिकेट दे सकता हूँ, राइट। चलिए द सेड सर्टिफिकेट, अब मैंने जो बोला वो मैं बताता हूँ। The said certificate will be deliver. जी हाँ, क्या बोला मैं आपको कि भाई जो मैंने तुमको बोला ना authority to issue you share certificate, this share certificate will be deliver, will be deliver to you within 15 days. जी हाँ, मैंने जो बताया है वो शेयर सर्टिफिकेट आपको कितने दिन में मिल जाएगा, 15 दिन में। कब से 15 दिन गिनना है, from date of this letter. बस यहां तक बाहर कर लो पहले। I am a directed by board of director, this is informing you that, क्या, as per your request application number 15, here I am authority, here I am authority to issue your share certificate, to issue your share certificate. और the said certificate, क्या बोले बेटा, the said certificate will be delivered within the 15 days from the date of this letter. ये लेटर के 15 दिन के अंदर अंदर ये जो लेटर है उसमें आपको आपका शेयर सर्टिफिकेट मिल जाएगा। कैसे मिलेगा, तो by register post to your register address as mention in register of member. तीन रजिस्टर याद रखना। कैसे मिलेगा, रजिस्टर पोस्ट के द्वारा, या कहां पे मिलेगा, at your register address mention in register of member. बहुत आसान आंसर है, पांच के पांच मार्क निकाल सकते हो बच्चा तुम लोग। हो गया लेटर यहाँ पे खत्म। फिर से बता रहा हूँ, पहले क्या लिखोगे, बॉडी ऑफ लेटर बता रहा हूँ। I am a directed by board of director, this is informing you that, क्या इन्फॉर्म करता हूँ, as per your application, as per your request application number 15 20 30, जो नंबर डालना डाल देना, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
I am hereby authority, मुझे क्या दी गई है? Authority to issue your share certificate. खत्म एक पैराग्राफ। सेकेंड पैराग्राफ क्या लिखोगे बेटा कि मैं the said certificate will be deliver, the said certificate जो अथॉरिटी मिली है शेयर सर्टिफिकेट की वो will be deliver, word याद रखना, will be deliver within the 15 days from the date of this letter. कैसे मिलेगा? By register post, by register post at register address as mention in the register of member. आपने रजिस्टर ऑफ मेंबर में जो एड्रेस लिखा है वो एड्रेस पे आपको आपका शेयर सर्टिफिकेट 15 दिनों में मिल जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट होता है, बच्चे लोग बोलते हैं सर टेबल नहीं समझ में आता है। भाई पहले समझो, 1 2 3 4, कितने कॉलम बनाने अपने को बेटा? 4 कॉलम बनानी। कितने कॉलम बनानी है? 4 कॉलम बनानी है। और अपना आई कार्ड देख लेना, 4 चीज लिख देना। जैसे आपका ना सीट नंबर, रोल नंबर होता है, क्लास नंबर होता है, है ना, डिवीजन होता है ना, वैसे ही यहाँ पे होता है फोलियो नंबर। क्या होता है? फोलियो नंबर। फिर होता है शेयर सर्टिफिकेट नंबर, पहले लिखोगे फोलियो नंबर, फिर लिखोगे शेयर सर्टिफिकेट नंबर, फिर कहाँ से कहाँ तक आपने शेयर कर दिया उसके डिस्टेंटिव नंबर। 3 नंबर याद रखो, folio number, share certificate number, distinctive number, फिर लास्ट में टोटल नंबर्स ऑफ शेयर्स। और मैं आपको एडवाइस करता हूँ फोलियो नंबर कुछ भी लिखो चलेगा, कोई भी 4 डिजिट का फोलियो नंबर लिखो, शेयर सर्टिफिकेट नंबर भी कोई भी 4 डिजिट का लिखो, कोई प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। यहाँ पे मेरे भाइयों क्या करना, सिंपल वर्ड लिखना 0012100, ये हो गए 100 शेयर, खत्म, फंसने की जरूरत ही नहीं। क्या नंबर याद रखो बेटा, 0012100, यहाँ पे लिख देना 100, हो गया आंसर खत्म, पक्का। एट द एंड आपको लिखना है इट शेल ऑलवेज, अभी थोड़ा मस्का पाली लिख देंगे क्योंकि पता है ना हम लोग को बोला है ऑलवेज कर्टियस मैनर में लिखना है, पोलाइट लैंग्वेज होनी चाहिए, तो यहाँ पे अच्छा लगे इसके लिए it shall always be endeavour to provide the best of our service. जी हाँ, हम लोग को बहुत अच्छा लग गया, हम आपको ऑलवेज कैसी सर्विस प्रोवाइड करेंगे, बेस्ट सर्विस प्रोवाइड करेंगे टू यू ऑल टाइम, डरना नहीं। Thanking you your faithfully Comfort Motor, लिखना है बेटा ध्यान रखना, your faithfully Comfort Motor, sign, sign करने के बाद नाम लिख देना बेटा वहां पे, मिस्टर आनंद स्वामी, रजानंद स्वामी, घनश्याम स्वामी, जो लिखना है लिखो, अपने आजू बाजू जूली विली जो लिखना है लिख देना, नीचे कंपनी सेक्रेटरी चलेगा चलेगा। तो बेटा मैंने जो लेटर बाहर करवाया ना, 2 मिनट के लिए टाइम ले रहा हूँ आपके पास, और पूरा लेटर अभी का अभी बता देता हूँ। स्टार्ट कहाँ से करोगे, तो सबसे सेंटर में क्या रहेगा, कंपनी का नाम, एड्रेस। एड्रेस कितने हो गए, 3। पहला एड्रेस होगा रजिस्टर्ड एड्रेस, दूसरा ईमेल एड्रेस, वेबसाइट एड्रेस, उसके बाद में राइट हैंड साइड में डेट, लेफ्ट हैंड साइड में फैक्स नंबर, फोन नंबर, फिर आपका रेफरेंस नंबर। भैया सी आई नंबर भूलना नहीं, कैसे लोग, 1 2 3, माधुर 1 2 3, यार 1 2 3 4 5 6, यस 1 2 3 अल्फाबेट हो गए और 4 5 6 आपके नंबर हो गए। टोटल जोड़ लगाओगे तो 21 आएगा, 21 डिजिट का अल्फाबेट होना चाहिए ही चाहिए और रहेगा भी, मुझे पता है। रेफरेंस नंबर बेटा, रेफरेंस नंबर में सबसे पहले क्या लिखोगे आप? रेफरेंस नंबर में कंपनी का शॉर्ट नेम, जिसको लेटर लिख रहे हो उसका नाम शॉर्ट में, मेंबर और रीजन सी एस कंपनी, फिर नंबर और ईयर, खत्म। अब लिखेंगे भैया यहाँ पे क्या, एड्रेस। फिर से कोई भी फेकोलॉजी करो एड्रेस में कोई दिक्कत नहीं, नाम लिखो एड्रेस लिखो, भूलना नहीं बेटा। फिर लिखोगे भैया सब्जेक्ट, कॉपी पेस्ट क्वेश्चन, फिर लिखो डियर सर, है ना, अनटाई वनटाई करते हो ना, वैसा यहाँ पे लिखना है रिस्पेक्टफुली डियर सर। फिर चालू हो जाएंगे अपनी फिक्स लाइन है, सब में चेपेंगे ये लाइन तो I am directed by board of director, this is informing you that. मैं मुझे क्या किया, डायरेक्ट किया किसने, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने, इन्फॉर्म करने के लिए। क्या इन्फॉर्म करना हो तो भैया देखना, एज पर योर, बस यहां से पकड़ना बेटा, as per your request application number 50, here I am authority to issue your share certificate. फिर बोलेंगे the share certificate will be deliver, share certificate will be deliver within the 15 days from date of this letter. मतलब कैसे मिलेगा, by register post at register address mention in the register of member. एटला सा लेटर लिखने के फुल मार्क्स है। फिर टेबल बना देना डिटेल में, सबसे पहले फोलियो नंबर, फोलियो नंबर के बाद में आएगा बेटा क्या अपना शेयर सर्टिफिकेट नंबर, फिर डिस्टिंक्टिव नंबर और फिर लास्ट में टोटल 001 टू 100 का मतलब ये होता है 100, तो लास्ट में आएगा 100 और तू भी घर पे आराम से 100 आंसर फिट हो जाने वाला है। यहाँ पे लिखे thanking you your faithfully company secretary. Hope मेरे बच्चों को ये पूरा Correspondence का ये लेटर बाय हार्ट हो गया होगा, 100% हो गया होगा और आने के चांसेस भी बहुत है बेटा, 90% ये लेटर सिलेक्ट होता है। So thank you so much for watching such video. Video को शेयर करना, सब्सक्राइब करना, कमेंट करना और बेटा शेयर करना नहीं भूलना, क्योंकि लाइक बहुत कम आना। फटफट लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो बेटा, क्योंकि ऐसे और भी Correspondence के वीडियो आते रहेंगे। Thank you so much.